नमस्कार MP news कास्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नीलम दुबे। चलिए रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों का।
छिंदवाड़ा, शुक्रवार सुबह सिवनी रोड स्थित एक होटल में अचानक शॉर्ट सर्किट से आग लग गई, जिससे लाखों की तबाही हो गई। घटना सुबह से पाँच बजे के आसपास की है। दरअसल यहाँ स्थित लाल बहादुर चौक पर एक होटल में अचानक भीषण आग की लपटें उठती दिखाई दी, जिसके बाद तत्काल मौके पर मौजूद लोगों ने फायर ब्रिगेड को इसकी सूचना दी। पुलिस भी मौके पर पहुँची। कड़ी मशक्कत के बाद दमकल के दो वाहनों की मदद से आग पर काबू तो पा लिया गया, लेकिन देखते ही देखते यहाँ होटल का पूरा सामान जलकर खाक हो गया, जिससे लगभग दो लाख का नुकसान हो गया है। कुछ दूरी पर है दो पेट्रोल पंप। गौरतलब हो कि जिस होटल में आग लगी है वह कमर्शियल क्षेत्र में आता है। यहाँ चंद कदमों की दूरी पर दो पेट्रोल पंप भी स्थित है। यदि समय रहते आग पर काबू नहीं पाया जाता तो यहाँ एक बड़ा हादसा हो सकता था। तत्परता के कारण टल गया बड़ा हादसा। गौरतलब हो कि जिस होटल में आग लगी वहाँ अंदर चार एलपीजी सिलेंडर रखे थे। गनीमत रही कि समय रहते आग पर काबू पा लिया गया, नहीं तो बड़ी अनहोनी हो सकती थी। सुबह हुई इस घटना के बाद क्षेत्र में प्रथम मच गया था, क्योंकि होटल के बाजू में भी कुछ मकान और दुकान ही थी जहाँ भी आग फैलने का डर था, लेकिन समय रहते यहाँ आग पर काबू पा लिया गया। संवाददाता शुभम सहारे, छिंदवाड़ा।